Hello friends, aipmt NEET 2012 circular motion के इस क्वेश्चन में हमें दिया गया था एक कार है जिसका mass m है, वो मूव कर रहा है लेवल Circular road पे जिसका radius r है। म्यू एस रिप्रेजेंट कर रहा है static friction between the road and tyres of the car. Maximum speed of the car in circular motion हमसे पूछा गया है। तो देखिए, ऐसा ही क्वेश्चन हमसे 2010 में भी पूछा गया था, बस फ़र्क इतना है कि वहाँ पर रोड की जगह हमारा ग्रामोफोन रिकॉर्ड था और कार की जगह हमारा कॉइन था। concept हमें वहाँ पर यही लगाना था कि हमारा Friction जो है स्टैटिक वो हमें सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा towards the centre of road act करके, और इसका जो वैल्यू होगा ये वैल्यू लिमिटिंग Friction की वैल्यू से कम होगा, यानी static friction जो है वो हर हाल में म्यू एस एन से कम रहेगा। और यहाँ पर हम देख सकते हैं कार वर्टिकल इक्विलिब्रियम में है, यानी कि एन बराबर क्या रख सकते हैं, एम जी। इन सभी कंडीशंस को अप्लाई करने पर हमें जो सेफ स्पीड मिलता है कार का, जिसमें कि कोई स्लिपिंग नहीं होगा, तो वो मैक्सिमम स्पीड या सेफ स्पीड कितना आएगा, म्यू एस आर जी। जिन लोगों को ये रिजल्ट डायरेक्ट याद है वो सीधा आंसर टिक कर सकते हैं। अब आप सोच रहे हैं कि ऐसे क्वेश्चन क्यों पूछे जाते हैं, तो मैं पहले भी बता चुका हूं, ऐसे क्वेश्चंस पूछने का पर्पस केवल ये होता है कि आपको formula भी याद है या नहीं है, यानी Revision के समय आपको एटलीस्ट किसी भी टॉपिक के formula जो हैं वो याद ज़रूर होने चाहिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो please like share and subscribe my channel और BELL icon दबाना ना भूलें। For text solution, for detailed solution जिनमें आपको वीडियो नहीं प्ले करना पड़ेगा, आप मेरे ब्लॉग पर देख सकते हैं। अगर कोई सजेशन देना चाहते हैं तो मुझे मेल पर कांटेक्ट कर सकते हैं। फेसबुक पेज और इंस्टा पर ज्वाइन कर सकते हैं for tips of the day.